नमस्कार, Rani kitchen में स्वागत है। तो चलिए फ्रेंड्स, आज बनाते हैं बहुत ही टेस्टी और मज़ेदार बेसन और मटर का टेस्टी नाश्ता, जो हम एक चम्मच तेल में ही इसको बना करके तैयार करेंगे। तो चलिए शुरू करते हैं। तो सबसे पहले हमने यहाँ पे आधा कप बेसन लिया है। इसमें डाल देते हैं थोड़ा सा हल्दी पाउडर, थोड़ा सा लाल मिर्ची का पाउडर, स्वाद के अनुसार नमक डाल देंगे। अगर लाल मिर्ची नहीं खाते हैं तो आप स्किप कर सकते हैं, उसके जगह हरी मिर्च भी डाल सकते हैं। अगर हरी मिर्च आप इस तरह से कूट के डालेंगे तो और भी टेस्टी बनेगा। तो हमने काट करके डाला है और यहाँ पे हमने धनिया बारीक काट करके ले लिया है और यहाँ पे मटर लेना है तो ताज़ा फ्रेश मटर है फ्रेंड्स, इसको डाल देना है। और यहाँ पे हरा प्याज मेरे पास था, उसकी पत्तियाँ हमने तोड़कर काट कर डाल दी है। अगर प्याज नहीं खाते हैं तो आप इसे स्किप भी कर सकते हैं। अब थोड़ा-थोड़ा पानी डाल करके इसका हमें गाढ़ा सा बैटर तैयार करना है। तो फ्रेंड्स, ये नाश्ता जो है कम तेल में और आसानी से बन जाएगा, बहुत ही टेस्टी और हेल्दी नाश्ता है। तो आप भी ज़रूर ट्राई करना और वीडियो अच्छा लगे तो वीडियो को लाइक शेयर ज़रूर कर देना। और अगर नए हैं हमारे चैनल पे तो चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। तो देखिए, हमने यहाँ पे थोड़ा-थोड़ा पानी डालते हुए इसकी गुठलियाँ ख़त्म करके हमें गाढ़ा सा इसका घोल तैयार कर लेना है। तो एक बार इस नाश्ते को बना कर खाएंगे फ्रेंड्स तो आपको काफ़ी पसंद आएगा, बच्चों को भी पसंद आएगा और बड़ों को भी। तो देखिए, अच्छे तरीके से इसको फेंट लेना है थोड़ी देर, ताकि सारी चीज़ अच्छे से मिक्स हो जाए। तो ये देखिए, हमने इसको थोड़ा-थोड़ा पानी डाल करके फेंट करके तैयार कर लिया है। तो जैसे हम चीला बनाते हैं फ्रेंड्स, वैसा ही हमें घोल इसका चाहिए, ज़्यादा पतला घोल नहीं करना है। तो ये देखिए, अच्छे तरीके से इसको फेंटना है ताकि ये अच्छे से फ्लफ़ी बने। तो ये देखिए, बैटर हमने तैयार कर लिया है, गाढ़ा सा बैटर हमने तैयार किया है। गैस पे रखेंगे तवा, तो इसमें हमने थोड़ा सा तेल लगाकर चारों तरफ से अच्छे से फैला दिया है। अब इस पर हमें बैटर रखना है। तो आप जितना बड़ा इस नाश्ता को बनाना चाहते हैं उसके हिसाब से आप तवे पे बैटर डाल दें। तो मैं ज़्यादा बड़ा नहीं बनाऊंगी फ्रेंड्स, मैं थोड़ा सा छोटे साइज़ में इसको बनाऊंगी। तो इस तरह से देखिए, हमने अच्छे से इसको फैलाना है। तो ये देखिए, एक बराबर हमने अच्छे से इसको चारों तरफ से फैला दिया है। तो आप कम तेल में इस नाश्ता को बना करके खा सकते हैं। इसको ढक देंगे और ढक करके एकदम गैस का फ्लेम हमें लो पे कर देना है और तीन से चार मिनट इसको हमें cook करना है। तो ये लीजिए, नीचे से अच्छे से सीख गया है, ऊपर ड्राई ड्राई लग रहा है। तो ऊपर थोड़ा सा एक दो बूंद तेल डाल देंगे हम इसके ऊपर, ताकि जब हम पलटें तो नीचे से भी अच्छे से ये सीख जाए।
तो चलिए इसको पलट देते हैं। बहुत ही आसानी से बन जाता है नाश्ता फ्रेंड्स। और ये देखिए काफ़ी अच्छा सा कलर आया है और काफ़ी हेल्दी है। तो इस साइड भी ढक करके ही पकाएंगे हम। गैस का फ्लेम लो पर ही रखेंगे और धीमी आंच पे इसे अच्छे से पका लेना है। तो ये लीजिए हमारा टेस्टी नाश्ता तैयार है। काफ़ी अच्छा बना है फ्रेंड्स, कलर भी काफ़ी अच्छा आया है। तो ये देखिए तैयार है। अगर मटर आप इस तरह खाना नहीं पसंद करते हैं तो इस नाश्ते को ज़रूर ट्राई करें एक बार, आपको काफ़ी पसंद आएगा। तो ये लीजिए सारा नाश्ता हमने बना करके तैयार कर लिया है और काफ़ी बढ़िया देखने में भी लग रहा है, खाने में तो टेस्टी है फ्रेंड्स। तो आप भी इस नाश्ते को घर पर ज़रूर ट्राई करें और वीडियो कैसा लगा comment में ज़रूर बताएं।